इन दौर में जरूरत मंद लोगों को वस्तदान करने की मुहीं तीन साल पहले शुरू की गई थी जिसमें सबसे पहले एंजियो इंडियन मॉम्स के वालेंग्टियर आ गया है उसके बाद छोटे छोटे बच्चों और कई संगटनों में कपरे दान करने की जैसे होर सी लग ग इसी कड़ी में इस एंजियो की निर्टर्ट में अभी तक देखते देखते करीब एक लाग से अधे कपरे दान हो चुके हैं किसी गरीब और जरूरत मंद के चेहरे पर मुस्कान बिखेरने के लिए लाव लशकर की जरूरत नहीं होती यदि आप चाहें तो अकेले भी एक काम कर सकते हैं इंडियन मॉम्स पिछले तीन सालों से ऐसे लोगों का सहारा बनी हुई है जो विकास की दौर में काफी पीछे जूट गया है ये सहारा भले ही आर्थिक नहों लेकिन वक्त के थपेड़े सहते सहते ठक चुके लोगों को पल भर के लिए कुछ खुशी जरूर दे जाता है